धाकर बल्यबाज को मिली टीम इंडिया में अकेला ही छोरा सकता है बंगला देश के छत के अगर आप भी जना जैते ये खेलारी कौन है इस वीडियो के एक लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें बेले कंद वाना विल्कुल न भुलिएगा बंगला देश के खिलाब टीम दार को मौका मिला है वह लंबे लंबे छक्के लगाने माहिर है अगर उनका फर्म जारी रहा तो वह अकेले दम पर मैच पलटने की छमता रखते हैं अच्छी बात ही है कि इस वीडिया हजारे ट्रोफी में रजत का बल्ला आप उगल्ला ऐसे में कहना गलत नहीं होगा कि व मजूदा समय भारतिय टीम में चल लें कॉंप्टिशन को देखते हुए जगह बनाना बहुत ही बारा बात आई लेकिन रजत पाटिदार ने अपने परदर्शन के दंबर टीम में जगह बनाई है बी सी सी आई ने जब टीम का हैलान किया तो उससे संजू सेमसंग दीपा आई खेलतों वेगारा पाडियों में 40-5-4 के उससे 404 रन बनाई है इस दोरान उनके बल्ले से एक सतक अर्डू और सतक भी निकले है आई पी एल में उनका बेस्ट रेस्कोर 112 है आई पी एल में रजत एक सो चबाल स्पेंट टून की स्ट्राइक रेट से रन बनाते है जो स स्टांदार माना जाता है दोस्तों राधत पटिदार के दूले एक लाइक जरू बंदा है सीजिए मैजिक मिलो और किरकेस लेडर जनकरी हर दिन आप पाना चाहते है तो इस चनल को आप सब्सक्राइब कर लिजिए